नमस्कार दोस्तों, अगर आपको यह रिकॉर्ड और टेस्ट मैच अनोखा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में 3 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस का दिन अपने अनूठे रिकॉर्ड में दर्ज हो गया था। यह रिकॉर्ड था कि टेस्ट रिकॉर्ड में सबसे लंबे समय तक खेले गए टेस्ट मैच में कोई निर्णय नहीं हुआ और टीम ने बीच में मैच छोड़ दिया। यह वाक्य है मार्च उन्नीस सौ उनतालीस का, जब इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच उन्नीस सौ अड़तीस उनतालीस में पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जा रही थी और दोनों टीमों के बीच यह तय हुआ था कि यदि आखिरी मैच से पहले सीरीज एक शून्य रही तो आखिरी मैच को टाइमलेस टेस्ट मैच के रूप में खेला जाएगा, यानी समय की कोई सीमा नहीं होगी, उस मैच का फैसला अवश्य ही लिया जाएगा, यानी उसे ड्रॉ नहीं कराया जाएगा। सीरीज एक शून्य पर ही अटक गई और फाइनल मैच का समय आ गया और यह मैच टाइमलेस मैच बन गया। दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर यह मैच खेलना शुरू किया। उसके बल्लेबाजों ने पहली इनिंग में पाँच सौ तीस रन बनाकर इंग्लैंड के समक्ष कड़ी चुनौती रख दी। इंग्लैंड की टीम ने जवाब में तीन सौ सोलह रन बनाए। दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाजों ने फिर जमकर इंग्लैंड के बॉलरों की धुनाई करते हुए चार सौ इक्यासी रन बना लिए। इस तरह से इंग्लैंड के समक्ष जीतने के लिए छह सौ छियानवे रनों का टारगेट दे दिया। अब इंग्लैंड की टीम खेलने के लिए मैदान में उतरी। यह मैच लगातार बारह दिन चला। इन बारह दिनों में नौ दिन लगातार मैच खेला गया, जबकि इसमें से एक दिन बरसात की भेंट चढ़ गया था। एक एक दिन का रेस्ट भी लिया गया। इसके बाद इंग्लैंड ने जूझते हुए चौदह मार्च को पाँच विकेट पर छह सौ पैंतालीस रन बना लिए, लेकिन वे एक दिन उनके स्वदेश वापस लौटने का कार्यक्रम तय था, जिसे इंग्लैंड की टीम चाहकर भी नहीं छोड़ सकती थी। अंत में यह तय हुआ कि आज तक जो मैच हुआ है उसकी के आधार पर जो फैसला होना हो वो किया जाए। इंग्लैंड की टीम ने आगे नहीं खेला और अपने स्वदेश वापस लौट गई। इस तरह से टेस्ट क्रिकेट में चला लंबा क्रिकेट मैच। इस मैच में उन्नीस सौ इक्यासी रन बनाए गए, पाँच हजार चार सौ सैंतालीस बॉल फेंकी गई, कई शतक और अर्धशतक बनाए गए। दोस्तों, आपको यह अनोखा रिकॉर्ड कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ।